हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट Shubhendra Singh Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं सेशन के अंदर। दोस्तों 1960 के अंदर भारत और पाकिस्तान के बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी हुई, Indus Water Treaty, जिसके तहत सिंधु नदी का पानी किस तरीके से भारत और पाकिस्तान में शेयर होगा यह डिसाइड हुआ। उसके बाद पाकिस्तान द्वारा कई सारे कंसर्न उभर के आए, भारत के द्वारा कई सारे कंसर्न उभर के आए, उनके सॉल्यूशन कमीशन द्वारा निकाले गए। रिसेंटली भारत के कुछ डेलीगेट्स जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर जाने वाले हैं इस Indus Water Treaty को लेके। तो दोस्तों इस सेशन के अंदर हम लोग समझेंगे कि ये डेलीगेट्स क्यों जा रहे हैं, वहां पर क्या बातचीत होगी और क्या इसका इतिहास है, क्या यहां पर इसके लीगल पर्सपेक्टिव है, उन सारी चीजों के ऊपर चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को शुरू करते हैं। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group और Pathfinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की सारी अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ आपको यहां पर मिल जाएगी। रोज सुबह आठ बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा लाइव ली जाती है, आप वहां पर ही मेरे साथ में लाइव जुड़ सकते हो। और दोस्तों अगर आप लोगों को Unacademy पर सब्सक्रिप्शन लेना है तो आपको कोड क्या यूज करना है, S R C ten. S R C ten code का यूज करने के बाद आपको पर्सनली मेरे द्वारा वन ऑन वन मेंटरशिप दी जाएगी। मैं आपको बताऊंगा क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, क्या आपकी strategy होनी चाहिए, Unacademy का बेस्ट यूज कैसे करना है। वीकली टारगेट मेरे द्वारा दिए जाएंगे और आपके टारगेट को रिव्यू मेरे द्वारा किया जाएगा। मतलब कंप्लीट प्रिपरेशन जो है वो मेरे द्वारा कराई जाएगी, बस आपको कुछ नहीं करना है। गुरु दक्षिणा के रूप में S R C ten code को अप्लाई करना है जब भी आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन लो। चलिए दोस्तों अब मैटर को समझने की कोशिश करते हैं। मैटर को समझने से पहले ज्योग्राफी समझते हैं सिंधु नदी की। इंडस नदी का ही हिंदी नाम है सिंधु नदी। इंडस जो है उसकी पांच बड़ी ट्रिब्यूटरी है, और भी ट्रिब्यूटरीज हैं पर पांच बड़ी ट्रिब्यूटरी हैं जिनके नाम का प्रयोग इस ट्रीटी के अंदर किया जाता है। एक है इंडस, इंडस के जस्ट नीचे है झेलम, उसके बाद है चेनाब, उसके बाद में है रावी, फिर है बियास और सतलज। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ट्रिब्यूटरीज के अंदर आप देखो तो झेलम एक बड़ी नदी है। झेलम जो नदी है वो चेनाब में मिलती है। चेनाब जब थोड़ी आगे चलती है तो उसी के अंदर रावी मिल जाती है और ये जो तीनों नदी है ये एक हो जाती है। दूसरी तरफ यहां पर बियास और सतलज है, ये दोनों के दोनों पंजाब के अंदर एक साथ मिल जाती है और उसके बाद में ये सतलज जो नदी है वो चेनाब से मिलती है। जब ये चेनाब से मिलती है तो उसके बाद यही नदी जो है वो पंचनद कहलाती है। ये छोटी सी जो जगह है यहाँ पर ये नदी पंचनद कहलाती है और ये पंचनद इंडस नदी से मिलती है और फिर इंडस नदी जो है वो कराची के अंदर समुद्र में मिल जाती है। अरेबियन सागर के अंदर इंडस नदी जो है वो समुद्र से मिलती है। इतनी बात समझ में आई। मतलब यहां पर जो पूरा रोल पार्ट है वो लगभग छह नदियों का है, ठीक है। इन छह नदियों को हम लोग अलग अलग नदी कंसीडर करेंगे, हालांकि ये इंडस की ट्रिब्यूटरी है पर इस ट्रीटी के अंदर अलग अलग नाम यूज किया गया तो अलग अलग नदी के रूप में हम लोग इसको थोड़ा सा कंसीडर करते हुए चलते हैं। तो मामला क्या है थोड़ा सा ये समझो। अगर आप इस नदी को देखोगे, इस इंडस नदी को देखोगे तो ये शुरुआत में मानसरोवर से शुरू हो रही है।
फिर उसके बाद ये इंडिया में आ रही है, फिर ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जहां पर आप गिलगित बाल्टिस्तान देखोगे वो वहां पर चली जाती है, वहां से ये पाकिस्तान चली जाती है। पर ये जो नदी है इसका भारी भाग, ज्यादातर भाग पाकिस्तान में है और पाकिस्तान की बड़ी अर्थव्यवस्था इंडस नदी के ऊपर डिपेंड करती है। वहीं अगर मैं दूसरी तरफ बात करूं तो इसकी जो शुरुआत है, इसकी जो अपस्ट्रीम है वो भारत के पास में है। मतलब भारत अगर यहां से पानी रोके तो पाकिस्तान के लिए समस्या खड़ी हो जाती है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इसी नदी के ऊपर डिपेंडेंट है। इसके अलावा और कोई बड़ी नदी पाकिस्तान के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगी, है ना। तो इंडस नदी पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हुआ कुछ यूं, थोड़ा इतिहास में चलते हैं, 1948 की बात है, जिस दौरान में भारत और पाकिस्तान के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे। तो जब भारत पाकिस्तान के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चले तो भारत ने क्या किया, इंडस नदी के ऊपर जितने भी कैनाल है उनको बंद कर दिया, जिसके बाद में भारत से पानी पाकिस्तान के अंदर जाना बंद हो गया। जब भारत से पानी पाकिस्तान के अंदर जाना बंद हुआ तो प्रॉब्लम पाकिस्तान में होने लगी। हालांकि 2-3 महीने के अंदर ही वापस से पानी शुरू कर दिया गया और पाकिस्तान में पानी वापस चला गया। पर अब पाकिस्तान को एक बात समझ आ चुकी थी कि अगर इंडस नदी पे कोई अच्छी ट्रीटी नहीं हुई, कोई प्रॉपर पानी का शेयरिंग नहीं हुआ, तो ऐसे केस में भविष्य में दिक्कत आ सकती है। भारत से ऐसे केस में उनको डर के रहना पड़ेगा। इस कारण से वो चाहते थे कि एक ट्रीटी जो है वो हो जाए, जिसके लिए 1951 के अंदर वो वर्ल्ड बैंक के पास गए। उस समय पे वर्ल्ड बैंक वर्ल्ड बैंक नहीं हुआ करता था, वर्ल्ड बैंक का नाम था IBRD, International Bank for Reconstruction and Development. ये वर्ल्ड बैंक का उस समय पे नाम था। हालांकि मैं अभी क्लास के अंदर शब्द जो प्रयोग कर रहा हूं वर्ल्ड बैंक है, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक के पास ये लोग गए। वर्ल्ड बैंक ने भारत पाकिस्तान के बीच में इंडस रिवर के लिए मध्यस्थता कराने की कोशिश की। 1958 के अंदर दोनों देशों को सेम पेज पे लाया गया और 1960 के अंदर भारत पाकिस्तान के द्वारा Indus Water Treaty के ऊपर साइन किया गया। भारत के उस समय पे प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू थे जिन्होंने इस ट्रीटी के ऊपर साइन किया, और उस दौरान में जनरल आयूब खान पाकिस्तान के लीडर थे, तो उस दौरान में उन्होंने इस ट्रीटी के ऊपर साइन किया था, जिसके बाद भारत पाकिस्तान के बीच में Indus Water Treaty हुई। इस Indus Water Treaty के अंदर क्या हुआ थोड़ा वो समझो। तो टोटल ये पांच नदियां, पंचनद, ये पांच नदियां और एक छठी नदी इंडस, टोटल छह नदियां हैं। इन छह नदियों को बांटना था। तो इस ट्रीटी के अंदर ऊपर की जो तीन नदियां हैं, इंडस, झेलम और चेनाब, इन नदियों को वेस्टर्न रिवर के रूप में कंसीडर किया गया। और ईस्टर्न रिवर जो है वो है रावी, बियास, सतलज, आर बी एस। ये तीन नदी जो है वो ईस्टर्न नदी है। बोला यह गया कि जो ईस्टर्न नदी है, इन ईस्टर्न नदी के अंदर आपको पानी जो है वो लगभग 33 MAF का पानी यहां पर देखने को मिल जाएगा। 33 MAF का पानी इन नदियों के अंदर है। ये पानी का कंप्लीट यूज भारत कर सकता है। भारत चाहे तो उस पर डैम बनाए, भारत चाहे तो उसको इरिगेशन के लिए यूज करे, भारत चाहे तो उसको कमर्शियल यूज करे, भारत जैसे चाहे वैसे इन तीन नदियों का पानी जो है वो प्रयोग कर सकता है।
मतलब ईस्टर्न रिवर जो है वो भारत को अलॉट कर दी गई। वहीं जो वेस्टर्न रिवर है उसके अंदर इंडस थी, उसके अंदर झेलम थी और तीसरी नदी क्या थी बोलो जरा, चेनाब। इन तीन नदियों को कहा गया कि यहां पर जो पानी का एक्सेस है वो पाकिस्तान में रहेगा, पर क्योंकि ये नदी भारत से जा रही है तो भारत इसके अंदर छोटा मोटा यूज पानी का कर सकता है। भारत यहां पर डैम नहीं बनाएगा, मतलब पानी को रोकेगा नहीं। भारत यहां पर हाइड्रो प्रोजेक्ट बना सकता है, पर किस तरीके के, run off dam. Run off dam, run off dam का मतलब क्या होता है? रन ऑफ डैम का मतलब होता है कि पानी को बहुत नहीं रोका जाएगा, जो बड़े बड़े डैम जहां पर पानी रुकता है इस तरीके से नहीं किया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान का एक बड़ा कंसर्न था कि भारत यहां पर डैम अगर बनाएगा तो पानी रोक के छोड़ेगा तो उसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में बाढ़ आ जाएगी। तो रन ऑफ डैम जो है वो भारत बना सकता है। रन ऑफ डैम मतलब चलते हुए पानी के अंदर टरबाइन के जरिए इलेक्ट्रिसिटी भारत जो है वो प्रोड्यूस कर सकता है। कुछ मिनिमम पानी जो है वो भारत यहां पर स्टोर भी कर सकता है, ठीक है। इतनी डिटेल में अभी हम लोग नहीं जा रहे हैं। भारत को यह अधिकार एक्स्ट्रा दिया। अब भारत को एक अधिकार एक्स्ट्रा दिया तो पाकिस्तान को भी एक अधिकार एक्स्ट्रा दिया। पाकिस्तान को कहा कि भारत जो भी इन तीन नदियों के ऊपर डैम बनाएगा, अगर पाकिस्तान को उन डैम के ऊपर डाउट है, उन प्रोजेक्ट के ऊपर डाउट है, तो पाकिस्तान यहां पर ऑब्जेक्शन उठा सकता है। यह इस ट्रीटी के अंदर क्लियरली कहा गया। इतना ही नहीं, देखो इंडस नदी जो है वो उनकी ट्रिब्यू उसकी ट्रिब्यूटरी ये पांच तो बड़ी बड़ी है, पर ऐसा नहीं है कि यही ट्रिब्यूटरी है। जैसे आपको दूसरी ट्रिब्यूटरी भी दिखेगी, आपको शियोक दिखेगी, आपको जस्कर दिखेगी, है ना, आपको गिलगिट नदी दिखेगी। ये गिलगिट नदी और भी बड़ी बड़ी ट्रिब्यूटरी आपको देखने को मिलेगी, है ना, आपको चंद्रभागा देखने को मिलेगी। ये नदियां भी हैं। अब हर एक नदी की छोटी छोटी स्ट्रीम है, उन छोटी स्ट्रीम को, कनेक्टिंग लेक को उसी नदी का भाग माना गया है। जैसे सतलज की कोई सी होगी, कोई सी भी कनेक्टिंग रिवर होगी, कोई सी भी कनेक्टिंग स्ट्रीम होगी, या फिर कोई भी सा भी कनेक्टिंग लेक होगा, उसे सतलज का पानी ही माना जाएगा और उसी तरीके से उसे कंसीडर किया जाएगा। जैसे ऊपर शियोक है, जैसे ऊपर गिलगिट है, जैसे ऊपर नुब्रा नदी है, इन सारी नदियों को इंडस नदी के रूप में ही कंसीडर किया जाएगा और यहां पर भी वही रूल लगेंगे जो इंडस नदी के ऊपर लग रहे हैं। इस तरीके से ये पूरी ट्रीटी जो थी वो भारत पाकिस्तान के बीच में रही। अब हुआ क्या? हुआ ऐसा कि ये ट्रीटी ऐसा ना हो कि शॉर्ट टर्म रहे, थोड़ा लॉन्ग टर्म रहे, तो इसके कारण से फ्यूचर में सॉल्यूशन भी तो निकलते रहने चाहिए। तो सॉल्यूशन निकालने के लिए आर्टिकल 8 लिखा गया। आर्टिकल 8 के अंदर कहा गया कि भारत और पाकिस्तान की तरफ से परमानेंट कमीशंस बनेगी जो Indus Water Treaty के लिए होगी, जो हर वर्ष मिलेगी। अगर एक वर्ष भारत में मिली है तो अगले वर्ष पाकिस्तान में मिलेगी, अगले वर्ष पाकिस्तान में तो उसके अगले वर्ष भारत में। इस तरीके से चलता है दोनों देशों के बीच में। पिछली बार क्या हुआ कि भारत के अंदर न्यू दिल्ली के अंदर ये कमीशन मिली थी, तो इस बार भारत के द्वारा 10 डेलीगेट जो है वो पाकिस्तान जाने वाले हैं 1 से 3 मार्च के बीच में। अटारी बॉर्डर के जरिए जाएंगे क्योंकि भारत पाकिस्तान की दुश्मनी थोड़ी गहरी है, ऐसी कंडीशन में हर जगह से आने जाने नहीं दिया जाता है, तो अटारी बॉर्डर से ही जाया जाएगा। और ये जो कमीशन बैठेगी, ये जो बातचीत की जाएगी, आपस में जो कंसर्न उठाए जाएंगे वो उठाए जाएंगे इस्लामाबाद के अंदर। पहली बार ऐसा होगा कि भारत से 3 महिलाएं डेलीगेशन के रूप में Indus Water Treaty के नेगोशिएशन के लिए जाएगी। भारत से जो permanent commissioner Indus Water Treaty के लिए हैं वो प्रदीप कुमार सक्सेना है। प्रदीप कुमार सक्सेना ही बताएंगे कौन 10 मेंबर जाएंगे। साथ में पाकिस्तान की तरफ से सैयद मोहम्मद मेहर अली शाह है जो डिसाइड करेंगे कि उनकी साइड से कौन-कौन आने वाला है। अब इस ट्रीटी के अंदर, इस कमीशन के अंदर क्या-क्या बात होने वाली है, बात अभी फिक्स डिसाइड तो नहीं है, पर मैंने बताया कि पाकिस्तान को कहा गया है कि भैया भारत के कोई भी प्रोजेक्ट हो जो इंडस, चेनाब और झेलम पे है, जो रन ऑफ डैम है, अगर वो ट्रीटी से बाहर आपको लगते हैं तो आप ऑब्जेक्शन उठा सकते हो। भारत को क्या कहा है कि आप डैम बना सकते हो, तो भारत ने डैम बनाए हुए हैं। भारत ने डैम बनाए हैं पकलदुल, भारत ने डैम बनाया है लोअर कलनाई, भारत ने डैम बनाया है किरू। ये डैम जो है वो चेनाब के ऊपर बने हुए हैं। चेनाब नदी किसको दी है, कौन सी नदी है, ईस्टर्न है कि वेस्टर्न है? हाँ, अब समझ में आ रहा है आपको कि ये नदी जो है वो वेस्टर्न रिवर है, इस कारण से इसके प्रोजेक्ट के ऊपर पाकिस्तान जो है वो कंसर्न उठा सकता है, ऑब्जेक्शन उठा सकता है। इन डैम्स के ऊपर पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शन उठाए हैं। पाकिस्तान का कहना है कि ये डैम जो ट्रीटी में डिसाइडेड क्राइटेरिया है उनके बाहर बनाए गए हैं। वहीं भारत का कहना यह है कि इनकी जो डिजाइन है वो कंप्लीटली Indus Water Treaty की तरह ही है, जो चीज वहां पर लिखी गई थी ठीक उसी तरीके से है और वो सेंटर द्वारा सर्टिफाई भी किया गया है भारत के अंदर। तो ये जो है इन चीजों के ऊपर थोड़ी सी बात होगी दोनों देशों के बीच में, और ये डेलीगेशन जो है वो 1 से 3 मार्च के बीच में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों होप आपको ये मैटर पूरी तरीके से समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे SRC10 comment करो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना है तो कोड क्या यूज करना है दोस्तों, SRC10, ठीक है। Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन क्यों लेना है, तो दोस्तों आगे नहीं तो पीछे आपको ये सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। क्यों लेना पड़ेगा, क्योंकि आ, अगर आपको आपकी कंप्लीट तैयारी यूपीएससी सेंट्रिक करना है तो आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म ज्वाइन करना पड़ेगा जो कंप्लीटली आपके प्रिपरेशन के लिए है। आप खुद सोचो कि आप इतनी पढ़ाई क्यों कर रहे हो। आपके इतनी पढ़ाई करने का एक ही कारण है कि आप फाइनल में अच्छे से क्वेश्चन कर सको, फाइनल में आप जब यूपीएससी में बैठो तो वहां पर एक अच्छा आंसर लिख सको, और उसके लिए आपको उस तरीके की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी जो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। उसके लिए आपको कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना पड़ेगा और Unacademy के रिजल्ट, Unacademy के टीचर ये बताते हैं कि Unacademy बेस्ट है, तो जाओ सब्सक्राइब करो। कोड क्या यूज़ करना है, SRC10। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।